विकास दूबे के एंकाउंटर पर पूर्व मुख्य मंतरी दीगवीजे सीह का बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा कि जिस तरह का यह अपरादी था यह तो होना ही था। MP पुलिस के स्रेय लेने पर सवाल उठाते हुए कहा कि नीजी सीक्यूरेटी ने पकड़ा था लेकिन प्रदेश की पुलिस स्रेय लेने की कोशिश कर रही है। कौन-कौन पुलिस के बड़े अधिकारी कर्मचारी शास की अधिकारी मिले हुए थे इन सब चीजों का खुलासा होता। लेकिन ऐसे अपरादी का हस्र यही होना था। भौपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट। से वो सरेंडर हुआ या गिरफतार हुआ। मद्धुदेश पुलिस श्रेय लेना चाहती है। लेकिन यह बात साफ है कि इसको सेग्रूर्टी पुलिस जो मिजी सेग्रूर्टी एजनसी के लोग थे उन्होंने इसको पक रहा था। मद्धुदेश पुलिस तो जानकारी भी इसने उजयन जो चुना मद्धुदेश जो चुना। मुझे जो लगता है उत्रपुदेश की पुलिस से इंकाउंटर होने की संभावना से बचने के लिए। और फिर जो जिसका एक आशंका थी वही हुआ। यूपी पुलिस ने इंकाउंटर किया। तीन इंकाउंटर हुए हैं पिछले चार दिन में। यूपी पुलिस ने जो किये हैं। दो इसके साथी थी और इसका। तीनों का जो कटना करम है वह एक साह है। जब व्यक्ति ऐसे फोकार व्यक्ति थी गिरिफ्ट में हैं। तो उसे हद्कड़ी क्यों नहीं लगाई जाती है। तीनों जगे यह हुआ। गाड़ी रुकी उसमें पिस्तोल या राइफिल शीनी भागा और गोडी माल दी गए। तीनों इंकाउंटर एक तरीके से हुए। यह थोड़ा एक प्रशंचिन लगता है। मुझे तो एक आशंका इसकी पहले से ही थी। क्योंकि इसके पास जो राज थे कौन-कौन राजमेतिक हस्तियां इससे जुड़ी हुई थी। कौन-कौन पुलिस के बड़े अधिकारी गंचारी पुलिस कर्मी से मिले हुए थे शास की अधिकारी कौन मिले हुए थे। सब चीजों की का खुलासा होता है। खेर ऐसे अपराजी का हर्श तो होना था। हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S W24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे देल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भूले।